Hello everyone, I welcome you all to the next lecture of progressions। और बच्चों अभी तक हमने पूरा का पूरा अरिथमेटिक प्रोग्रेशन डिटेल में कर लिया है with every possible question there can be, जो हमारे पास jeemains में आए हो, AIEEE में कभी आए हो, स्टेट PETs में आए हो या jeeadvanced में आए हो, ये सारे के सारे सवालों को हमने अच्छे से कर लिया है। आज के लेक्चर में बच्चों हम स्टार्ट करेंगे geometricprogressions के साथ। जैसा कि आपको पता होगा, मैंने आपका जो इंट्रोडक्टरी लेक्चर लिया था Progressions का, मैंने आपको उसमें ही बता दिया था कि हमें अरिथमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ना है, geometricprogression पढ़ना है, हार्मोनिक प्रोग्रेशन पढ़ना है, अरिथमेटिक geometricprogression पढ़ना है और कई सारी अभी हमें चीजें पढ़ना और बचा हुआ है। तो let's start with geometric progression. So बच्चों आप ये चीज याद करो कि हमने जब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ा था तब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में मैंने आपको क्या बताया था कि वो एक ऐसी सीरीज है या वो एक ऐसा पैटर्न है जिसमें हर कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस होता है वो सेम होता है। बोलने का मतलब ये है कि अगर पहला टर्म a था तो उसके बाद वाला टर्म क्या होगा a plus d, उसके बाद वाला टर्म होगा a plus 2d, उसके बाद वाला टर्म होगा a plus 3d। हो क्या रहा है, हर टर्म में एक कॉमन डिफरेंस ऐड होता जा रहा है। मैंने पहले वाले टर्म में कॉमन डिफरेंस जोड़ा तो दूसरा टर्म बना, दूसरे वाले टर्म में फिर कॉमन डिफरेंस जोड़ा तो तीसरा टर्म बना, तीसरे वाले अगर टर्म में फिर कॉमन डिफरेंस जोड़ा तो चौथा टर्म बना, and so on and so on. तो आप यही चीज मान के चलिए कि अरिथमेटिक था तो उसमें प्लस या माइनस होता था, क्योंकि कॉमन डिफरेंस आप जोड़ते जा रहे थे ना, आप कॉमन डिफरेंस जोड़ते जा रहे थे। geometricprogression, जैसा कि डेफिनेशन बच्चों लिखा हुआ है, देखो, Geometric progression is defined as a series in which ratio between any two consecutive terms is constant throughout the series. This constant ratio is called the common ratio. वहां पर क्या था, difference of any two consecutive terms was constant. तो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में बच्चों क्या हो रहा था कि दो टर्म्स के बीच का डिफरेंस सेम था, लेकिन geometricprogression का जो अभी हमने डेफिनेशन देखा है उसमें क्या बोल रहा है, डेफिनेशन ये बोलता है कि कोई भी दो कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का रेशियो सेम होता है, कोई भी दो कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का रेशियो सेम होता है। Is defined as a series in which the ratio between the two consecutive terms is constant. बोलने का मतलब ये है कि मान लो अगर मेरे पास पहला टर्म a1 है, दूसरा टर्म a2 है, तीसरा term a3, a4 and so on up to an -2, an -1, an। मान लेते हैं ये सारे के सारे जो टर्म्स है वो एक जीपी में, मान लेते हैं ये सारे के सारे जो टर्म्स है वो एक जीपी में। तो अगर वो geometricprogression में अरेंज्ड होंगे तो इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि टर्म्स के बीच का रेशियो सेम होना चाहिए। That is a2 by a1 must be equal to a3 by a2 must be equal to a4 by a3 and so on and so on till an minus 1 by an minus 2 and this should be equal to an by an minus 2. ये रेशियो जो होता है, ये रेशियो बच्चों आपका सेम होना चाहिए and this This ratio is called a common ratio, जिसे जनरली हम स्मॉल r से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसे जनरली हम स्मॉल r से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कॉमन डिफरेंस को हम स्मॉल d से रिप्रेजेंट करते थे, उसी तरीके से कॉमन रेशियो को हम जनरली स्मॉल r से रिप्रेजेंट करते हैं। तो this is equal to small r, this is equal to small r। बोलने का क्या मतलब है कि अगर पहला टर्म मेरे पास a होगा, अगर जीपी का पहला टर्म मेरे पास a होगा, तो जीपी का दूसरा टर्म मेरे पास AR होगा। क्या होगा? AR होगा। क्यों AR आया? क्योंकि AR bye A जब मैं करूंगा, जब मैं AR bye A करूंगा तो कॉमन रेशियो क्या बचेगा? R बचेगा। उसके बाद वाला टर्म क्या होगा? AR square होगा। उसके बाद वाला टर्म क्या होगा? AR cube होगा। और ऐसा करते करते ये सीरीज आगे बढ़ेगी, ऐसा करते करते ये सीरीज आगे बढ़ेगी। अब आप ध्यान से देखिए, आप ये बोल सकते हैं कि हर कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का डिफरेंस, सॉरी, हर कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का रेशियो r के बराबर है, मतलब AR bye A भी r है, AR square by AR भी r है, AR cube by AR square भी r। या आप क्या बोल सकते हैं कि हर आगे आने वाले टर्म में मैं r multiply करता जाऊंगा। इसमें r multiply किया तो AR आया, इसमें r multiply किया तो AR square आया, इसमें r multiply किया तो AR cube आया, and so on and so on। तो बोलने का मतलब क्या है, जिस तरीके से एपी में हर पिछले वाले टर्म पे मैं कॉमन डिफरेंस जोड़ता जा रहा था और मेरे पास अगला टर्म आते जा रहा था, या हर कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का डिफरेंस सेम होता था, उसी लॉजिक से geometricprogression में हर पिछले वाले टर्म में मैं कॉमन रेशियो मल्टीप्लाई करता जाता हूं। AR में R multiply किया तो AR square, AR square में R multiply किया तो AR cube, इस तरीके से मेरी सीरीज बनेगी। और इसमें जनरल टर्म बताओ क्या होगा। देखो, अगर ये पहला टर्म, अगर ये दूसरा टर्म, अगर ये तीसरा टर्म है, अगर ये फोर्थ टर्म है, तो इस तरीके से मुझे बताओ nth term क्या होगा। तो आप ये चीज सोच सकते हैं कि देखिए यहाँ पे r की पावर 1 है, r की पावर 2 है, r की पावर 3 है, यहाँ पे r की पावर 0 मान लेते हैं। तो इसको बेटा मैं r की पावर 0 लिख सकता हूँ, क्योंकि किसी भी चीज का पावर 0 मतलब क्या होता है, 1 होता है। किसी भी चीज का पावर 0 मतलब क्या होता है, 1 होता है। तो आप देखो पहले टर्म में पावर 0 है, दूसरे टर्म में पावर 1 है, तीसरे टर्म में पावर 2 है, चौथे टर्म में पावर 3 है, और सबके आगे a तो मल्टीप्लाई हो ही रहा है, मतलब nth term में भी a तो आएगा ही आएगा। और क्योंकि हम देख सकते हैं कि पावर एक एक कम है, तो यहाँ पे r की पावर n-1 होना चाहिए, यहाँ पर r की पावर n-1 होना चाहिए। अगर ये चीज बच्चों समझ में आती है तो इसका मतलब क्या है कि general term of an AP, sorry general term of a GP is a into r raised to the power n minus 1, where a is the first term and r is the common ratio and n is the number of terms.
तो क्योंकि बच्चों हमने अपना जो बेसिक वाला डेफिनेशन है वो पढ़ लिया है कि geometricprogression होता क्या है और किस तरीके से उसमें टर्म्स अरेंज होते हैं, ये वाली चीज I believe आप सबको अभी तक क्लियर होगी। अब हम इस पे कुछ बहुत बेसिक बेसिक से एक दो सवाल बना के देख लेते हैं सो that कि थोड़ा सा और उसमें कंफर्टेबल हम हो जाए। तो देखिए, अगर हम बच्चों पहले सवाल की बात करें, तो हमारे सामने लिखा हुआ है एक जीपी में, given in a GP third term जो है, थर्ड टर्म की बेटा वैल्यू अपने पास दी हुई है 2, और जो सिक्स्थ टर्म है, सिक्स्थ टर्म की बेटा वैल्यू अपने पास दी हुई है -1/4। सिक्स्थ टर्म की अपने पास बेटा जो वैल्यू दी हुई है वो है -1/4। हमसे पूछा जा रहा है बताओ 10th term कितना होगा, हमसे पूछा जा रहा है बताओ 10th term कितना होगा। अब अगर ये सारे के सारे बच्चों टर्म्स हमारे पास जीपी में, अगर ये सारे के सारे हमारे पास टर्म्स जीपी में है, तो मान लेते हैं पहला टर्म ए था, फिर AR था, फिर AR square था, फिर AR cube था, और इस तरीके से अरेंज थे मेरे पास सारे के सारे टर्म्स। मुझे क्या चीज पता है, अगर थर्ड टर्म की वैल्यू 2 है, अगर थर्ड टर्म की वैल्यू 2 है मतलब AR square की वैल्यू है 2। और अगर मेरे पास सिक्स्थ टर्म की वैल्यू -1/4 है, सिक्स्थ टर्म की अगर वैल्यू -1/4 है मतलब a into r raise to the power 5 की वैल्यू है -1/4। इतना मुझे समझ में आता है। और T10 की वैल्यू क्या होगी, a into r raise to the power 9 होगी, ठीक है। इमेजिन करो अगर ये मेरे पास इक्वेशन फर्स्ट है और अगर ये मेरे पास इक्वेशन सेकंड है, और अगर मैं आपको बोलता हूं कि इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से डिवाइड कर दो, इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से डिवाइड कर दो, बेहद आसान सी चीज है कि जब हम AR की पावर 5 डिवाइडेड बाय AR square करेंगे तो हमारे पास आएगा -1/4 डिवाइडेड बाय 2, और अगर AR raise to the power 5 by AR square यहाँ पे लिखा हुआ है तो then this implies a से a cancel out हो जाएगा, r की पावर 5 बाय r square मतलब r cube, and this is equal to -1/4 by 2 which is equal to -1/8। तो क्या यहाँ से हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि r की value will be equal to -1/2, या आप इसको ऐसे समझ लो कि आप r will be equal to cube root of -1/8। ये यहाँ पे पावर अगर 3 है तो उधर जाएगा तो पावर 1/3 हो जाएगा, तो r की वैल्यू आ जाएगी अपने पास -1/2। अब अगर एक बार अपने पास r की वैल्यू -1/2 आ गई तो आप इस इक्वेशन से देख सकते हैं a into r square मतलब -1/2 का स्क्वायर is equal to 2, ये चीज होती है। तो यहां से हमारे पास बताओ क्या आ जाएगा, a into 1/4 is equal to 2, या a की वैल्यू हम बोल सकते हैं 8, a की वैल्यू हम बोल सकते हैं अगर a की वैल्यू 8 आ गई और r की वैल्यू -1/2 है तो बताओ a into r raised to the power 9 कितना होगा? तो this will be equal to 8 times -1/2 raised to the power 9, या इसको हम बोल सकते हैं 2 का क्यूब, और क्योंकि माइनस की पावर ऑड है तो यहाँ बाहर माइनस आएगा, divided by 2 raised to the power 9, तो this will be equal to -1/2 raised to the power 6, या इसको हम बोल सकते हैं -1/64, इसको हम बोल सकते हैं -1/64। मतलब इस जीपी का बेटा जो 10th term होगा that will be equal to -1/64। A fairly easy question to get comfortable with the topic. अगले सवाल में बच्चों हमारे सामने लिखा हुआ है कि अगर pth, qth और rth term of a GP are x, y and z, कोई भी एक जीपी है हमारे पास, मान लेते हैं हमारी जीपी को a, ar, ar square, ar cube and so on, एक हमारे पास इस तरीके से मान लेते हैं जीपी, ठीक है। आपको बोला जा रहा है उसका pth term, qth term और rth term की वैल्यू x, y और z है। तो बोलने का क्या मतलब है, इसका pth term, इस जीपी का pth term बताओ क्या होगा। इस जीपी का pth term will be a into r raised to the power p minus 1। बहुत सिंपल सी बात है भाई, सेकंड टर्म था 2 माइनस 1, थर्ड टर्म था 3 माइनस 1, फोर्थ टर्म था 4 माइनस 1, तो उस वजह से pth term जो होगा वो हो जाएगा क्या, a into r raised to the power p minus 1। और मुझे इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, मुझे इसकी वैल्यू बोली गई है x। इस जीपी का हमारे पास बताओ qth term कितना होगा, qth term this will be equal to a into r raised to the power q minus 1, और इसकी वैल्यू मुझे दी हुई है y। और इस जीपी का बेटा rth term हमारे पास होगा a into, ऐसा करते हैं, देखो आप r और r में कंफ्यूज ना हो जाओ, या चलो आप इसको ये वाला r और ये वाला r अलग है ना बेटा, कंफ्यूज नहीं होना है। rth term होगा a into r raised to the power r minus 1। या हम ऐसा करते हैं, हम ये वाले r को चेंज कर लेते हैं, आपको नहीं तो कंफ्यूजन आएगा। इस जीपी में बेटा हम कॉमन रेशियो जो है उसको कैपिटल R मान लेते हैं। इस जीपी में बेटा जो कॉमन रेशियो है अपन उसको कैपिटल R मान लेते हैं, सो that कि अपने को स्मॉल r और कैपिटल R में थोड़ा सा भी कंफ्यूजन ना आए, ठीक है ना। यहाँ पे हम इसको कैपिटल R मान लेते हैं। तो ये चीज हमारे पास आ गई। तो इस जीपी का rth term क्या हो जाएगा, a into r raised to the power r minus 1, और इसकी वैल्यू अपने पास दी हुई है z, इसकी वैल्यू अपने पास दी हुई है z। अब हमें क्या बोला जा रहा है, prove that this thing is equal to 1, this thing is equal to 1। तो x raised to the power q minus r, x raised to the power q minus r, बोलो इसकी वैल्यू कितनी होगी, x raised to the power q minus r मतलब ये वाली जो पूरी चीज है a into r raised to the power p minus 1 की पावर में q minus r, यही होगा। उसके बाद बोला जा रहा है y raised to the power r minus p, y raised to the power r minus p, इसका मतलब क्या है, अगर इसका पावर r minus p किया तो इस पूरे का भी पावर r minus p होगा। तो a into r raised to the power q minus 1 का पावर r minus p, और उसके बाद बोला जा रहा है z raise to the power p minus q, z raise to the power p minus q। इसका क्या मतलब होगा कि अगर z की value a into r raise to the power r minus 1 था, तो इस पूरे का पावर मुझे p minus q और करना है, इस पूरे का पावर मुझे p minus q और करना है। अब जैसे ही हम इसे सॉल्व करेंगे तो आप देखिए यहां पर हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि हमें एक चीज पता है कि a into b raise to the power m जो होता है वो होता है a raise to the power m into b raise to the power m, ये चीज हमें पता है। तो यहां पर अगर ये चीज आ रही है तो बताइए क्या आ जाएगा, a raise to the power q minus r multiplied by r raise to the power p minus 1 into q minus r। वैसे यहां पर आ जाएगा a raise to the power r minus p into capital R raise to the power q minus 1 into r minus p। और यहां पर अगर अपने पास आ रहा है a raise to the power p minus q, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा capital R raise to the power r minus 1 times p minus q। ये चीज हमारे पास आ जाएगी। जैसे ही हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे ही हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा क्या, जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके अगर यहां पर जो देखिए, यहां पर आप बेटा देखिए ये जो सारे के सारे बेसेस हैं a, a और a, इनके पावर्स क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे मल्टीप्लाई करने में। तो हमारे पास आ जाएगा a raise to the power q minus r plus r minus p plus p minus q। ये चीज मेरे पास आ जाएगी किसमें, ये चीज मेरे पास आ जाएगी a के एक्सपोनेंट पे। और अगर r वाले टर्म्स को मैं देखूं, r वाले टर्म्स को अगर मैं देखूंगा तो उनके भी ऊपर के सारे के सारे जो एक्सपोनेंट्स होंगे वो ऐड हो जाएंगे। तो आ जाएगा अपने पास p minus 1 into q minus r plus q minus 1 into r minus p plus r minus 1 into p minus q। ये चीज मेरे पास आ जाएगी। और इस पूरे की वैल्यू मुझे प्रूव करनी है 1 के बराबर है। तो यहां से हम देख सकते हैं ये minus q plus q minus r plus r minus p plus p सारे के सारे कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो a की पावर में तो बचा 0, a की पावर में बचा 0। अब अगर हम बात करें कैपिटल R की पावर में या कॉमन रेशियो की पावर में, तो आप देखिए यहाँ पे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो p minus 1 जब q minus r से मल्टीप्लाई होगा तो PQ, उसके बाद माइनस PR, फिर माइनस Q और प्लस R, ये अंदर वाला इसलिए पूरा मल्टीप्लाई हो गया। अब इसे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो बताओ क्या आएगा, QR minus PQ, QR minus PQ minus R और प्लस P। और लास्ट वाला जब मैं ब्रैकेट मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा PR minus RQ minus P plus Q। ये चीज मेरे पास आ जाएगी। अब बेटा आप देखो ये वाला प्लस PQ और ये वाला minus PQ cancel out, ये वाला माइनस PR और ये वाला plus PR cancel out, ये वाला माइनस Q और ये वाला प्लस Q cancel out, ये वाला प्लस R और minus R cancel out, plus QR और minus RQ cancel out, और इसके बाद प्लस P और माइनस P cancel out. हम ये देख सकते हैं कि ये सारे के सारे टर्म्स ये सारे के सारे टर्म्स आपस में कैंसिल आउट हो चुके हैं, which means ये आ गया a raise to the power 0 into r raise to the power 0। और किसी की भी पावर अगर 0 होती है, अगर किसी की भी पावर 0 होती है मतलब उसका आंसर आता है 1, मतलब उसका आंसर आता है 1। तो ये वाला भी सवाल कंपैरेटिवली बहुत आसान सा था। ये सवालों का बेटा जो नीड है वो सिर्फ ये है कि हम अपने टॉपिक से और किस तरीके से हमें जीपी के कंसेप्ट को यूटिलाइज करना है या अप्लाई करना है क्वेश्चन में, उससे हम थोड़ा सा कंफर्टेबल हो पाए। तो बच्चों जिस तरीके से हमने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में nth terms तक का सम निकाला था, अब उस तरीके से हम कोशिश करते हैं कि एक geometricprogression में भी n terms का सम कितना होता है। तो अगला हमारा जो टॉपिक है वो है sum of n terms of a GP, sum of n terms of a GP। अब इमेजिन करो हमारे पास एक geometricprogression है A, AR, AR square, AR cube, और ऐसा करते हुए अगर मैं nth term तक जाऊं तो a into r raise to the power n minus 1, nth term तक मैंने ये जमाया हुआ है एक जीपी को। मान लेते हैं इस जीपी का सम है s, तो ये सारे के सारे जब मैं टर्म्स को ऐड करूंगा, जब मैं इन सारे टर्म्स को ऐड करूंगा तो क्या मेरे पास ये geometricprogression बनना चाहिए? ठीक है, इसका सम अपने पास मान लेते हैं s है। अब आप नेक्स्ट स्टेप में ये करो कि आप इस वाले इक्वेशन को r से मल्टीप्लाई कर दो। बोलने का मतलब ये है कि ये वाला जो LHS है s, आप उसको r से मल्टीप्लाई कर दो और RHS को भी आप r से मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो जब ये पहला वाला टर्म a जो है, ये पहला वाला टर्म जब a r से मल्टीप्लाई होगा तो क्या ये ar बनेगा, अगला वाला टर्म बन जाएगा ar square, उसके बाद वाला टर्म बन जाएगा ar cube, उसके बाद वाला टर्म बन जाएगा ar raise to the power 4, और इस तरीके से अगर हम बेटा हम देखेंगे तो देखो यहां पर आपके पास जो टर्म रहा होगा वो क्या रहा होगा, a into r raise to the power n minus 2 रहा होगा, उसी में तो ऐड होके ये a into r raise to the power n minus 1 आया होगा, r जब मल्टीप्लाई हुआ होगा तो इस लॉजिक से अगर हम देखेंगे तो ये वाला जो टर्म है, ये वाला टर्म हमारे पास बन जाएगा a into r raise to the power n minus 1 जब हमने r से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, और उसके बाद अपने पास यहां पर आ जाएगा a into r raise to the power n, a into r raise to the power n। अब ये मेरे पास बन गई पूरी की पूरी जीपी जब मैंने r से मल्टीप्लाई किया। ध्यान बेटा आप इस बात पे दो कि जब मैंने r से मल्टीप्लाई किया तो ये जो रिजल्टिंग सीरीज बनी है ये भी एक geometricprogression ही है जिसका फर्स्ट टर्म AR है, लेकिन कॉमन रेशियो तो अभी भी r है, कॉमन रेशियो तो अभी भी r है, और इस जीपी में भी n terms, ठीक है। जब बेटा मैं आपको बोलता हूं कि अगर ये मान लेते हैं इक्वेशन 1 और ये मान लेते हैं इक्वेशन 2, और अगर मैं आपको ये कहा कि इक्वेशन 1 में से इक्वेशन 2 को माइनस कर दो, इक्वेशन 1 में से इक्वेशन 2 को माइनस कर दो। तो जैसे ही हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या यहाँ पे मैं s minus SR लिख सकता हूँ? S minus SR की बताओ वैल्यू कितनी आ जाएगी? इसकी वैल्यू आ जाएगी बेटा, देखो ये वाला AR और AR, यहां पर अगर हम देखेंगे तो ये वाले टर्म्स कैंसिल आउट हो गए, ये टर्म्स कैंसिल आउट, ये टर्म्स कैंसिल आउट, इस तरीके से ये जो टर्म्स अपने कैंसिल आउट होने स्टार्ट होंगे तो ये वाला r raise to the power n minus 2 वाला भी कहीं से कैंसिल आउट होगा और ये भी कहीं से कैंसिल आउट होगा, और सारे के सारे ये टर्म्स कैंसिल आउट होने के बाद बचा क्या? जब मैंने सब्ट्रैक्ट किया तो देखो पहला टर्म मेरे पास यहाँ का a बच गया और इसका लास्ट वाला टर्म बेटा सब्ट्रैक्ट होने के बाद बोलो क्या बचेगा? Minus a into r raise to the power n, minus a into r raise to the power n, ये मेरे पास चीज बचेगी। यहां से मैं देख सकता हूं कि s common आ गया, ब्रैकेट में बचा 1 माइनस r, और यहां से मैं देख सकता हूं a common आ गया, ब्रैकेट में बचा 1 minus r raise to the power n, which means कि सम की value is equal to a into 1 minus r raise to the power n upon 1 minus r। Sum जो आया अपने पास इस सीरीज का, अपने पास इस सीरीज का n terms का जो सम आया वो होता है a into 1 minus r raise to the power n upon 1 minus r। अब जैसे ही हमने हमारे पास ये वाला टर्म का सम आ गया, अब इसमें देखो क्या है, अगर मान लो r की वैल्यू, अगर मान लो r की वैल्यू 1 से छोटी है, अगर मान लो r की वैल्यू 1 से छोटी है, तो ये जो मैंने सीरीज लिखी है, ये जो मैंने सीरीज लिखी है इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, है ना, आप इसका सम ये बोल सकते हैं। अगर मान लो r की वैल्यू 1 से बड़ी है, अगर मान लो r की वैल्यू 1 से बड़ी है, जो भी कॉमन रेशियो होगा अगर वो 1 से बड़ा है, तो आप बेटा मुझे ये बताओ कि क्या ये वाला टर्म नेगेटिव हो जाएगा नीचे वाला, और ये ऊपर वाला भी टर्म नेगेटिव हो जाएगा। तो क्या इस सीरीज को मैं रीअरेंज करके ऐसा लिख सकता हूं क्या, a into r raise to the power n minus 1 upon r minus 1। बहुत ज्यादा फर्क क्यों नहीं पड़ता? फर्क इसलिए नहीं पड़ता बेटा क्योंकि हम नीचे वाले में से भी माइनस साइन कॉमन ले लिए, ऊपर वाले से भी माइनस साइन कॉमन ले लिए, तो ये लिख लिया। या ऐसा बोलो कि ऊपर और नीचे दोनों जगह हमने -1 को मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर नीचे दोनों जगह हमने -1 को मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये रिवर्स हो गया, ये रिवर्स हो गया। तो यहाँ पे अब देखो जैसे r की वैल्यू 1 से बड़ी होगी, तो अगर r की वैल्यू 1 से बड़ी होगी तो डिनोमिनेटर भी पॉजिटिव दिख रहा है और न्यूमरेटर भी पॉजिटिव दिख रहा है। इसके बाद अगर मान लो r की वैल्यू 1 के बराबर है, अगर मान लो कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 के बराबर है, तो जैसे ही बेटा कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 के बराबर होगी क्या होगा बताओ? यहाँ पे ये जो सीरीज है क्या वो एक जीपी बनी या एपी हो गई, या दोनों बोल सकते हैं, एपी भी है जीपी भी है, क्या बोलेंगे बताओ? जैसे r की वैल्यू बेटा 1 होगी तो आपके पास जो सीरीज होगी वो a into AR into AR square into AR cube ऐसा करते करते a into r raise to the power n minus 1 तक। ये n terms जो लिखे हैं आप इसको AP भी बोल सकते हो जिसका कॉमन डिफरेंस 0 है, आप इसको GP भी बोल सकते हो जिसका कॉमन रेशियो 1 है, एक ही बात है। तो इसका जो सम आएगा बेटा, ऐसी सीरीज का सम आ जाएगा n times a, ऐसी का सम आ जाएगा n times a, n times the first term। अगर r की वैल्यू 1 के बराबर होती है तो ठीक है, अगर r की वैल्यू 1 से छोटी है तो ये अपने पास सम आ गया। अगर r की वैल्यू 1 से बड़ी है तो मैं उसको उसी तरीके से रीअरेंज करके ऐसा लिख सकता हूं। और अगर r की वैल्यू 1 के बराबर है तो मेरे पास जो सम आ जाएगा n terms तक का वो आ जाएगा n times a। अब इसमें एक चीज बतानी रहेगी, आप बेटा ये सोचो कि जरूरी थोड़ी ना है, जरूरी थोड़ा ना है कि ये जो जीपी होगा वो जीपी आपका n terms तक का ही हो। मान लो इस सीरीज में तुम्हारे पास इनफाइनाइट टर्म्स है, मान लो इस सीरीज में तुम्हारे पास इनफाइनाइट टर्म्स है, तो आप ऐसा बेटा सोच के देखो कि अगर r की वैल्यू 1 से छोटी है, ठीक है, तो आप मुझे ये बताओ कि r की पावर n क्या होगा, r की पावर n क्या होगा। अगर बेटा मैं बोलता हूं कि n जो है वो इनफाइनाइट है, अगर n की वैल्यू बहुत ज्यादा है, n की वैल्यू बहुत ज्यादा है, तो r की पावर n कैसा होगा? ऐसे आप ऑब्जर्व करो, देखो कॉमन रेशियो 1 से छोटा है, हम मान लेते हैं कॉमन रेशियो को हाफ, हम मान लेते हैं कॉमन रेशियो को हाफ। तो जब r की पावर n आप बोलते हो तो r की पावर n मतलब कितना हो गया, कॉमन रेशियो की पावर हाफ की पावर n हो गया। और हम बोल रहे हैं n की वैल्यू इनफाइनाइट तक जा रही है, n की वैल्यू इनफाइनाइट तक जा रही है या बहुत बड़ी होते जा रही है, तो आप ऐसा मान के चलो कि जैसे जैसे आप n increase करते जाओगे, देखो आपने n की वैल्यू जब 1 रखी तो आपके पास हाफ आया, जब आपने n की वैल्यू 2 रखी तो आपके पास हाफ का स्क्वायर आया, जब आपने n की वैल्यू 3 रखी तो आपके पास हाफ का क्यूब आया। और इस तरीके से जब आप n की वैल्यू बढ़ाते जाओगे, जब आप n की वैल्यू बढ़ाते जाओगे तो मान लो आप n की वैल्यू 10 रखोगे तो हाफ की पावर 10 आएगा, और जब आप और n की वैल्यू मान लो 100 तक रखे तो ये आपके पास हाफ की पावर 100 आ जाएगा। और इस तरीके से अगर मान लो आप इनफाइनाइट में जाओगे तो हाफ की पावर आ जाएगा इनफाइनाइट, हाफ की पावर आ जाएगा इनफाइनाइट। बोलने का मतलब क्या है, देखो 1/2 बड़ा होता है 1/4 से, 1/8 छोटा होता है 1/4 से, फिर ये 1/2 रेज टू the power 10 जो होगा वो इनसे छोटा होगा। आपको बेटा समझना ये है कि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता जा रहा हूं, जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता जा रहा हूं, मेरा जो डिनोमिनेटर है वो बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। देखो यहाँ पे 2 की पावर 1, यहाँ 2 की पावर 2, यहाँ 2 की पावर 3, यहाँ 2 की पावर 10, यहाँ 2 की पावर 100। जैसे जैसे मैं अपनी जीपी में आगे बढ़ता जा रहा हूं, अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 से छोटी है तो मेरा ये डिनोमिनेटर जो है बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। और इमेजिन आप करो कि जब आप 2 की पावर इनफाइनाइट कर दोगे, जब आप 2 की पावर इनफाइनाइट कर दोगे तो डिनोमिनेटर कितना बढ़ जाएगा। तो जब डिनोमिनेटर बहुत बड़ा होता है, मान लो एक अपने पास नंबर है, मान लो अपने पास एक नंबर है a by b, मान लो अपने पास एक नंबर है a by b, जब न्यूमरेटर छोटा होता है और डिनोमिनेटर बहुत बड़ा हो जाता है तो ये नंबर की वैल्यू बहुत छोटी हो जाती है। आप ऐसा सोच के देखो कि देखो अगर हमें किसी नंबर को छोटा बनाना है, अगर हमें किसी नंबर को छोटा बनाना है तो या तो आप न्यूमरेटर को छोटा कर दो या आप डिनोमिनेटर को बहुत बड़ा कर दो, या आप को बहुत बड़ा कर दो तो ये जितने बड़े नंबर से डिवाइड होगा तो आपका नंबर उतना ही छोटा हो जाएगा, ये वाला नंबर उतना ही छोटा हो जाएगा। तो बोलने का ये मतलब है बेटा कि जब ये सीरीज आगे बढ़ते जाएगी तो ये वाले सारे के सारे जो टर्म्स हैं, 2 की पावर 100 वाला जो है, 1/2 की पावर 100 या 1/2 की पावर इंफिनिटी, ये बहुत छोटे छोटे टर्म्स होंगे, इनकी वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो के बराबर होगी, इनकी वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो के बराबर होगी। तो आप ये बेटा मान के चलो, देखो जो समझाने वाला पॉइंट है वो ये है कि when n tends to infinity, when n tends to infinity, अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वेरी इंपॉर्टेंट। जब कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 से छोटी होती है उस सिचुएशन में बेटा अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 से छोटी है और अगर n आपका इनफाइनाइट तक जा रहा है, अगर आपकी सीरीज में इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स हैं, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि r की पावर n जो होगा, ये जो r की पावर n वाला जो टर्म है, अगर n infinite तक जा रहा है तो जो r की पावर n वाला टर्म है वो ऑलमोस्ट जीरो होगा, वो ऑलमोस्ट जीरो होगा, क्योंकि उतना छोटे टर्म की कोई वैल्यू ही नहीं है। आप ये सोचो अगर कॉमन रेशियो में मान लो बोल देता 1/10, ठीक है, अगर मान लो मैं कॉमन रेशियो बोल देता 1/10, तो आप ऐसा सोचो कि 1/10 आपने लिखा कॉमन रेशियो, उसके बाद 1/100 आ गया अगला टर्म, उसके बाद आ गया 1/1000 जब n की वैल्यू 3 हुई, ऐसा करते करते 1/10 रेज टू the power 10, फिर 1/10 रेज टू the power 100। आप सोच के देखो कितना छोटा है, ये 0.1 ही छोटा होता है, 0.01 और छोटा, 0.001 और छोटा, तो ये सोचो ये तो कितने ही छोटे नंबर्स होंगे, कितने ही छोटे नंबर्स होंगे, तो उनको लिखना या नहीं लिखना एक बराबर है, उनको लिखना या नहीं लिखना एक बराबर है। तो यहां से आप बेटा देख सकते हैं कि ये when n tends to infinity, जब कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 से छोटी होती है तो ये जो r raise to the power n वाला टर्म है, ये वाला बेटा टर्म आपका जीरो हो जाता है, ऑलमोस्ट है ना, ये वाला टर्म आपका ऑलमोस्ट जीरो हो जाता है। एग्जैक्ट जीरो तो नहीं होगा ऑब्वियसली, एग्जैक्ट जीरो क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे लिए भी एग्जैक्ट इनफाइनाइट तक जाना पॉसिबल नहीं। हम जितना आगे जाएंगे ये वाला नंबर उतना छोटा होगा। अगर हम इनफाइनाइट पे पहुंच गए तो ये वाला टर्म जीरो पे पहुंच जाएगा, अगर हम इनफाइनाइट की तरफ जा रहे हैं तो ये वाला टर्म जीरो की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला जो टर्म है बेटा ये बहुत छोटा है, ये वाला जो टर्म है वो बहुत छोटा है, जिसको हम मान के चलते हैं जीरो। तो आपके पास बताओ क्या आ गया, sum up to infinite terms, sum up to infinite terms, S infinity की वैल्यू आ गई a into 1 minus 0 upon 1 minus r, ये चीज आ गई। ये वाले टर्म को मैंने डाल दिया जीरो, तो a into 1 minus 0 upon 1 minus r मतलब क्या आ गया, a by 1 minus r, a by 1 minus r। ये वाली चीज जो है, ये वाली चीज वैलिड कब है, ये वाली चीज बेटा वैलिड तब होती है जब कॉमन रेशियो 1 से छोटा होता है, जब कॉमन रेशियो 1 से छोटा होता है। अब आपको इसमें एक चीज और जो दिमाग लगानी है वो ये, सिर्फ कॉमन रेशियो 1 से छोटा बोलना सही रहेगा? सोच के देखो, अगर मैं r less than 1 बोलूं तो वो एक्यूरेट है, या मैं मॉड r less than 1 बोलूं ये एक्यूरेट है। दोनों में से बेटा ज्यादा एक्यूरेट नीचे वाला, दोनों में से बेटा ज्यादा एक्यूरेट नीचे वाला है। क्यों ज्यादा एक्यूरेट नीचे वाला इसलिए है क्योंकि देखो, क्योंकि अगर मैंने r की वैल्यू डाल दी -2, अगर मान लो मैंने r की वैल्यू डाल दी -2, तो आप ये सोचो कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, -2 raise to the power n आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, -2 raise to the power n। अब अगर अपने पास आ गया -2 raise to the power n, तो अगर n infinite की तरफ जाएगा, अगर n infinite की तरफ जाएगा तो ये वाला भी तो टर्म बहुत बड़ा हो जाएगा या बहुत छोटा हो जाएगा। आप ये समझो, ये माइनस ऑफ या तो ये नेगेटिव इंफिनिटी की तरफ चला जाएगा या ये आपके पास पॉजिटिव इंफिनिटी की तरफ चला जाएगा, लेकिन ये जीरो की तरफ नहीं आएगा। ये वाला टर्म, इस टर्म को देखो, इस वाले टर्म को बेटा हम जीरो कब बोल पाए थे, इस वाले टर्म को हम जीरो तब बोल पाए थे जब कॉमन रेशियो 1 से छोटा था, मतलब फ्रैक्शन था, 1 से छोटा था मतलब फ्रैक्शन था। तो आपको ज्यादा एक्यूरेट क्या है, -1 से 1 के बीच में बोलना, क्योंकि अगर आप उसको -2 रखोगे तो -2 की पावर इंफिनिटी क्या होगा, -2 की पावर इंफिनिटी बहुत बड़ा नंबर होगा या तो बहुत छोटा नंबर होगा, लेकिन जीरो के पास नहीं होगा। या तो बहुत बड़ा नंबर या बहुत छोटा नंबर, लेकिन जीरो के पास नहीं। तो यहां से आप बेटा जब इसको सॉल्व करोगे तो ये वाले की पूरी की वैल्यू, ये वाले पूरे टर्म की वैल्यू बेटा या तो माइनस इंफिनिटी के आसपास आएगी या प्लस इंफिनिटी के आसपास आएगी। ये वाले पूरी की पूरी चीज की वैल्यू या तो माइनस इंफिनिटी के पास आएगी या प्लस इंफिनिटी के पास आएगी। आपको ये चीज समझ के चलनी कि आपके पास जो सीरीज होती है, जो भी आपके पास geometricprogression होता है, उस geometricprogression का जो सम होता है, उस वो वाला जो सम होता है वो इनफाइनाइट टर्म्स तक का सम आपके पास a by 1 minus r सिर्फ और सिर्फ तब आता है जब कॉमन रेशियो की वैल्यू -1 से 1 के बीच में होती है। मॉड r less than 1 का मतलब क्या है कि कॉमन रेशियो की वैल्यू -1 से 1 के बीच में होती है, सिर्फ और सिर्फ तब आप इनफाइनाइट टर्म्स तक का सम कंप्यूट कर सकते हैं। अदरवाइज क्या होगा, अदरवाइज बेटा ये होगा कि वो जो आपके पास वो जो आपके पास जीपी है, वो वाली जीपी आइदर पॉजिटिव इंफिनिटी की तरफ चले जाएगा इनफाइनाइट टर्म्स तक का सम, या नेगेटिव इंफिनिटी की तरफ चला जाएगा इनफाइनाइट टर्म्स तक का सम। जैसे आप इमेजिन करो, अगर मेरे पास पहला टर्म 1 है और अगर कॉमन रेशियो मान लो मैं बोलता हूं 2, तो 2 यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ तो अगला टर्म 2 आया, उसके बाद यहाँ पे 2 और मल्टीप्लाई हुआ तो 4 आया, फिर 2 और मल्टीप्लाई हुआ तो 8 आया, फिर 16 आया, फिर 32 आया। ऐसा करते करते अगर इनफाइनाइट तक मैं चला जाऊं तो इस पूरे का सम क्या आएगा, इस पूरे का सम इंफिनिटी हो जाएगा, इस पूरे का सम इंफिनिटी हो जाएगा। और वैसे ही बेटा, वैसे ही आप ये सोचो कि अगर यहाँ पे r की वैल्यू -2 होती तो नेगेटिव वाले टर्म्स को इनफाइनाइट तक आप लेके जाओगे तो उसका भी सम क्या हो जाएगा, उसका सम माइनस इंफिनिटी की तरफ चला जाएगा। इस वजह से हमको ये देखना है कि आपके पास जो सम होता है, Sum up to infinite terms जो होता है उसकी वैल्यू बेटा होती है a by 1 minus r जब मॉड r की वैल्यू 1 से छोटी है। अदरवाइज बेटा क्या होता है, वो या तो पॉजिटिव इंफिनिटी की तरफ चला जाता है या नेगेटिव इंफिनिटी की तरफ चला जाता है। सिर्फ और सिर्फ जब मॉड r की वैल्यू 1 से छोटी होगी, सिर्फ और सिर्फ तब आपके पास s infinity की वैल्यू a by 1 minus r आएगी। तो बेटा देखो अपने पास क्वेश्चन एक लिखा हुआ है, if x 2x plus 2 and 3x plus 3, अगर ये तीन टर्म्स हमारे पास दिए हैं, the first three terms of a geometric progression then its fourth term is, तो इसका अगला टर्म कौन सा होगा। अब आप यहां पर बेटा ये समझो कि अगर x 2x plus 2 और 3x plus 3, अगर ये तीनों टर्म्स जीपी में है, अगर ये तीनों टर्म्स जीपी में है तो हमें क्या पता है कि जो कॉमन रेशियो होता है वो सेम होता है। इसका मतलब ये है कि जब मैं ये वाले टर्म से इस टर्म को डिवाइड करूंगा और जब मैं ये वाले टर्म से इस टर्म को डिवाइड करूंगा तो जो रेशियो आएगा वो सेम होना चाहिए, which is हम बोल सकते हैं कि 2x plus 2 divided by x, 2x plus 2 divided by x should be equal to 3x plus 3 divided by 2x plus 2। हम ये चीज बोल सकते हैं बहुत आसानी से। यहां से बेटा देखो अपने पास क्या आ जाएगा, जैसे ही हमने ये वाली चीज बोली तो यहां से हम एक चीज बोल सकते हैं कि 2x plus 2 का whole square should be equal to 3x plus 3 times x। 2x plus 2 का whole square should be equal to 3x plus 3 times x। और जैसे ही आप बेटा इसको सॉल्व करोगे, जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे तो देखो क्या आ जाएगा अपने पास, यहां से 2 का स्क्वायर 4 कॉमन ले लेते हैं, अंदर आ जाएगा x plus 1 का स्क्वायर मतलब x square plus 2x plus 1, और यहां से जब आप सॉल्व करेंगे तो आएगा 3x square plus 3x। 4x square में से 3x square गया तो x square बचा, 4 इंटू 2 8x में से 3x गया तो मेरे पास बचा 5x, और 4 इंटू 1 मेरे पास आ गया 4, and this is equal to 0, this is equal to 0। तो यहां से अपने पास x square plus 4x plus x, 5x plus 4 equal to 0, x common लिया x plus 4, यहां से प्लस 1 कॉमन लिया x plus 4 is equal to 0, तो अपने पास बेटा आ गया x plus 1 times x plus 4 is equal to 0। तो x की वैल्यू आ गई -1, -4, x की वैल्यू अपने पास आ गई -1, -4। अब जैसे x की वैल्यू -1 है, आप एक चीज सोच के देखो, एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो मैं आपको बता रहा हूं। अगर x की वैल्यू -1 आई मतलब कि ये वाला टर्म कितना हो जाएगा 0। सोच के देखो, 2 इंटू -1 -2 और प्लस 2 0 हो गया। और अगर x की वैल्यू मैं -1 यहां रखूंगा तो ये वाला भी टर्म क्या हो गया 3 इंटू -1 -3 और प्लस 2 0। और अगर x की वैल्यू -1 थी तो ये पहला टर्म था -1। इसका मतलब यहाँ पे कॉमन रेशियो क्या आ गया, यहाँ पे कॉमन रेशियो आपके पास निकालना पॉसिबल बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप बेटा आप ये समझो कि यहाँ पे 0 बाय -1 तो ठीक है 0 होता है, लेकिन यहाँ 0 बाय 0 क्या करोगे, यहाँ पे 0 बाय 0 क्या निकालोगे। तो आपको ये चीज समझना है कि कॉमन रेशियो Common ratio of a GP should not be zero, should not be zero. Otherwise बेटा कुछ बचेगा नहीं, अदरवाइज कुछ बचेगा नहीं। आपके पास अगर जीपी का कॉमन रेशियो जीरो आ गया, या आप ये मानो कि कोई भी अगर उसका टर्म भी जीरो आ गया तो वो जीपी वहां पे बचेगा ही नहीं। जीपी का कोई भी टर्म जीरो नहीं आ सकता, क्योंकि उसमें फिर आप जो भी मल्टीप्लाई करते जाओगे हमेशा जीरो आता जाएगा, और 0 बाय 0 तो कुछ नहीं होता, हमें पता है 0 बाय 0 is nothing. तो आप ये मान के चलो कि हमको x is equal to -1 को रिजेक्ट करना पड़ेगा। अब जैसे ही x is equal to -1 reject हुआ, मतलब x की वैल्यू क्या होगी, -4 होगी। तो देखो जो पहला टर्म है अपने पास वो आ गया -4। अगला टर्म बताओ क्या आ जाएगा, -4 इंटू 2 -8, -8 और प्लस 2 -6। अगला टर्म अपने पास आ गया -6, -4 इंटू 3 -12 और प्लस 3 -9। उसके बाद वाला मेरे पास टर्म आ गया -9। तो बताओ इसका फोर्थ टर्म क्या होगा। तो हमें यहां से ये चीज पता चलती है कि कॉमन रेशियो जो r होगा that will be equal to -6 upon -4, minus से माइनस कर गया, इसकी वैल्यू आती है 3/2, मतलब कॉमन रेशियो है 3/2। इसका क्या मतलब है कि अगर मैं ये वाले टर्म में इस कॉमन रेशियो को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास चौथा टर्म आ जाएगा, मेरे पास फोर्थ वाला टर्म आ जाएगा। तो fourth term of this GP, fourth term of this GP will be equal to -9 multiplied by 3/2, which gives me -27 upon 2, which gives me -27 upon 2. I think the C option is the correct answer. Next question बेटा हमारे सामने लिखा हुआ है, if the nth term, sorry the nth term of a GP, the nth term of a GP is 128. Nth term of a GP is equal to 128 and the sum of its n terms is 255. Sum of n terms of a GP क्या होता है formula, a into 1 minus r raised to the power n। या हम यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि कॉमन रेशियो 1 से बड़ा है तो इसको मैं ऐसा लिख लेता हूं a into r raised to the power n minus 1 by r minus 1। आपको जैसा लिखना बेटा आप लिख सकते हो, फर्क नहीं पड़ता। इसकी value sum of the n terms is 255, sum of the n terms is 255। हमें पूछा जा रहा है अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू 2 है, अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू 2 है तो बताओ इसका फर्स्ट टर्म क्या होगा, बताओ इसका फर्स्ट टर्म क्या होगा। बहुत आसान सा बच्चों सवाल है, ठीक है। यहाँ पे a into r raised to the power n minus 1 by r minus 1, इसकी वैल्यू अपने a into r raised to the power n minus 1, इसकी वैल्यू अपने पास 128 है। अगर हम इसे सॉल्व करें, तो देखो 255 is equal to a into r raised to the power n minus a upon r minus 1। R minus 1 मतलब बताओ कितना होगा, r की वैल्यू अगर 2 है तो यहाँ 2 माइनस 1 लिख दिया तो 2 माइनस 1 तो 1 होता है, तो इसको लिखा या नहीं लिखा कोई फर्क नहीं पड़ता, इसे लिखा या नहीं लिखा कोई फर्क नहीं पड़ता। और हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि r की वैल्यू अगर 2 दी हुई है तो a into 2 raise to the power n minus 1, इसकी वैल्यू अपने पास है 128। A into 2 raise to the power n minus 1 की वैल्यू है 128। क्या इस चीज को, यहाँ पे भी r की जगह मैं 2 लिख देता हूं, क्या इस चीज को मैं ऐसा लिख सकता हूं कि 255 is equal to a into, अगर ये वाला एक 2 मैं कॉमन निकाल लूं और मैं बगल में लिख दूं 2 raise to the power n minus 1, तो कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, है ना, क्योंकि 2 into 2 raise to the power n minus 1 क्या होगा, 2 raise to the power n होगा, और ये वाला माइनस है वैसे का वैसा। तो यहां से आप देख सकते हैं कि 255 की अपने पास वैल्यू आ गई है, a into 2 raise to the power n minus 1 की तो वैल्यू 128 है, तो a into 2 raise to the power n minus 1 की तो वैल्यू 128 है, और ये वाला 2 अलग है तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 128 और माइनस a वैसे का वैसे, ठीक है। ये वाला a into 2 raise to the power n minus 1, इसकी वैल्यू कितनी थी, 128 थी, ये वाला 2 खाली बचा हुआ, तो 128 इंटू 2 आ गया 256 माइनस a और यहाँ आ गया 255। जैसे इस माइनस a को मैं यहाँ ले आऊंगा प्लस a हो जाएगा, ये 255 वहां चले जाएगा, तो 256 minus 255 which is equal to 1। तो जो फर्स्ट टर्म अपने पास आ गया इस सीरीज का वो आ गया 1। बच्चों आपको एक चीज सबको ध्यान रखनी है कि जब हम कई सारे आसान आसान सवाल बना लेंगे तभी हम अपने आप को तैयार कर पाएंगे बेटा डिफिकल्ट क्वेश्चंस बनाने के लिए। डायरेक्टली डिफिकल्ट क्वेश्चंस अगर मैं बनवाऊंगा तो आपका भी पूरा का पूरा मोरल डाउन हो जाएगा और आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। सो बिलीव इन मी कि आप जैसे जैसे बेटा धीरे धीरे सवाल बनाते जाएंगे और लेवल धीरे धीरे इंक्रीज करेंगे, आप ज्यादा कंफर्टेबल टॉपिक से हो पाएंगे। चलो अगला सवाल अपने पास लिखा हुआ है, the first, second and the eighth term of a GP. एक जीपी का पहला टर्म, सेकंड टर्म और एट्थ टर्म जो है वो हमारे पास दिया हुआ है n raise to the power -4, n raise to the power n और n raise to the power 52। देखो पहला टर्म मान लेते हैं a, तो a की वैल्यू अपने पास आ गई n raise to the power -4, ठीक है। और इसके बाद सेकंड टर्म मान लेते हैं ar, तो ar की वैल्यू अपने पास दी हुई है n raise to the power n, n raise to the power n। तो मुझे यहां से कॉमन रेशियो बताओ कितना मिल गया, कॉमन रेशियो आ गया n raise to the power n divided by n raise to the power -4, this gives me n raise to the power n plus 4, है ना। ये -4 ऊपर जाएगा तो प्लस 4 हो जाएगा, तो n raise to the power n plus 4। और जैसे ही अब यहां से r आ गया और फर्स्ट टर्म आ गया तो इसका एट्थ टर्म बोलो क्या होगा, एट्थ टर्म अपने पास आ जाएगा a into r raise to the power 7, a into r raise to the power 7। तो यहां से a अपने पास है n raise to the power -4 multiplied by n raise to the power -4 multiplied by r raise to the power 7, तो r की जगह रख दिया n raise to the power n plus 4 और ये पूरा मल्टीप्लाई हो रहा है 7, ये पूरे के पावर में क्या है 7। इसकी वैल्यू हमें दी हुई है कितनी, एट्थ टर्म की वैल्यू हमें दी हुई है n raise to the power 52, eighth term की वैल्यू हमारे पास दी हुई है n raise to the power 52। तो यहां से अगर हमें n की वैल्यू निकालनी है तो देखो n raise to the power -4 multiplied by n raise to the power 7n plus 28, 7n plus 28, और इसकी वैल्यू आ गई n raised to the power 52। तो यहां से n की पावर में आ जाएगा -4 plus 7n plus 28 is equals to n raised to the power 52। So this gives me 7n plus 24 is equals to 52। यहाँ हम लिख सकते हैं 7n is equals to 52 minus 24, 52 minus 24 will be 28, 52 minus 24 will be 28, और ये 7n की वैल्यू तो n की वैल्यू आ गई 28 by 7 which is equal to 4। N की वैल्यू आ गई 28 by 7 which is equal to 4। So option C is the correct answer. Next question बेटा हमारे सामने लिखा हुआ है let ABC form a GP with common ratio R। एक GP है जिसका कॉमन रेशियो R है। तो अगर फर्स्ट टर्म मेरा A है, अगर फर्स्ट टर्म मेरा A है तो क्या मैं मान लेते हैं, चलो एक GP हमारे पास A, A R, A R square and so on, ठीक है। तो अगर ये हमारे पास बेटा एक GP है तो इसका फर्स्ट टर्म मुझे क्या दिया हुआ है, फर्स्ट टर्म मुझे A दिया हुआ है। उसके बाद कॉमन रेशियो अगर R है, है ना, कॉमन रेशियो इसमें अगर R बोला गया था तो यहाँ पे स्मॉल r लिखना ज्यादा बेटर रहेगा, स्मॉल r यहाँ पे लिख देते हैं अपन, ठीक है। तो बस ये बताओ बेटा जो B होगा, जो सेकंड वाला टर्म किसके बराबर होना चाहिए, AR के बराबर। ये जो AR की वैल्यू होगी ये क्या होगा, सेकंड वाला term which is equal to B। और उसके बाद थर्ड वाला देखो टर्म क्या लिखा हुआ है, C। Third वाला टर्म यहाँ पे लिखा है AR square, तो AR square की वैल्यू आ गई अपने पास C, AR square की वैल्यू अपने पास आ गई C। हमें बोला जा रहा है R की वैल्यू 0 और 1 के बीच में, अगर A 2B और 3C, अगर A 2B और 3C ये तीनों टर्म्स हमारे पास AP में है तो बताओ R की क्या वैल्यू होगी, R की क्या वैल्यू होगी ये हमें बताना है। तो बेटा आप यहां से ये देखो कि ये जो पहला वाला टर्म था, ये जो पहला वाला टर्म था ये तो A आ गया, तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे बेटा मैं लिख सकता हूँ स्मॉल a, क्योंकि स्मॉल a और कैपिटल A same है, तो स्मॉल a into r की वैल्यू होगी b, और यहाँ से हम लिख सकते हैं small a into r square की वैल्यू होगी c, ठीक है। तो यहां से हम बताओ बेटा क्या कर सकते हैं, अब हमारे पास है a 2b और 3c, अगर ये AP में, अगर a 2b और 3c हमारे पास AP में है तो मुझे ये पता है कि 2 into 2b will be equal to a plus 3c। ये चीज हमें पता है कि अगर a, b और c, अगर ये तीन टर्म्स AP में होते हैं तो 2b की वैल्यू a plus c के बराबर होती है। ये चीज हमने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में पढ़ा है, तो उस लॉजिक से मैं ये चीज लिख सकता हूं। अब यहाँ पे देखो हमें फाइनली निकालना बेटा क्या है, हमें फाइनली बेटा वैल्यू निकालनी है r की। हमें a b c की वैल्यू से कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें वैल्यू निकालनी है r की। तो हम सारी चीजों को r के टर्म्स में रखते हैं, तो 2 इंटू 2 ये तो आ गया 4, 4 के बाद b की जगह पे लिख दिया ar, की जगह पे लिख दिया AR, और उसके बाद a की जगह पे तो a रहने देते हैं, 3c, 3c मतलब क्या आ जाएगा 3 times AR square, 3 times AR square। क्या ये चीज हमको दिखाई देती है कि ये आ गया 4AR plus, या इसको ऐसा हम डायरेक्टली लिख देते हैं, ये वाला a जो है बेटा, ये वाला a जो है, ये वाला a या तो आप डायरेक्टली कैंसिल आउट कर सकते हो, क्योंकि कैंसिल आउट आप क्यों कर सकते हो, क्योंकि हमको पता है कि कोई भी जो होता है जीपी का टर्म, कोई भी जीपी का टर्म जीरो नहीं हो सकता। तो अगर कोई भी जीपी का टर्म जीरो नहीं हो सकता तो हम बहुत सेफली इस a को कैंसिल आउट कर सकते हैं हर जगह से। तो कैंसिल आउट होने के बाद यहाँ पे 1 बच जाएगा, तो अपने पास आ गया 4r is equal to 1 plus 3r square। थोड़ा सा हम बेटा इसको रीअरेंज करना पड़ेगा, 3r square minus 4r plus 1 is equal to 0। एक बार मेरे पास ये चीज आ गई तो यहां से हम लिख सकते हैं 3r square minus 3r minus r plus 1 equals to 0। This gives me 3r r minus 1 minus 1 r minus 1 is equals to 0। या हम लिख सकते हैं 3r minus 1 into r minus 1 is equals to 0, या r की वैल्यू हम लिख सकते हैं 1/3, 1। R की वैल्यू हम लिख सकते हैं 1/3, 1। अब हमको अगर r की वैल्यू यहाँ पूछी जा रही है, अब आप सोचो आपको बेटा क्या बोला गया है, r जो है वो 0 और 1 के बीच में, आपको क्लियरली बोला गया r जो है वो 0 और 1 के बीच में, तो ये वाला 1 तो मुझे रिजेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि वो 1 से छोटा है। तो जो करेक्ट आंसर मेरे लिए हुआ वो क्या हुआ, r की वैल्यू हुई 1/3, r की वैल्यू हुई 1/3 which is B option. अब बेटा देखो अगला जो सवाल है वो ये लिखा हुआ है। अब ये वाले सवाल को तुम देख के बोलोगे सर ये तो क्लास 9th या 10th में हमने पढ़ा है, इसका जीपी से क्या लेना देना है। तो नहीं बेटा, इसका जीपी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इस तरीके का सवाल तुम्हारे पेपर में भी नहीं आएगा, लेकिन जीपी की फील लेने के लिए, जीपी की फील लेने के लिए सवाल बहुत बढ़िया है। अब देखो आपको अगर रैशनल नंबर के फॉर्म में इसको रिप्रेजेंट करना है तो आपने ये वाला मेथड तो पढ़ा है कि हम x की वैल्यू मान लेंगे 0.423 23 23 23 एंड सो ऑन, क्योंकि 23 के ऊपर बार लगा हुआ है। और इसके बाद हम 10x की वैल्यू बोल देंगे 4.23 23 23 23 एंड सो ऑन। और उसके बाद हम बोल सकते हैं डायरेक्टली 1000x। अगर मैं LHS और RHS को दोनों को 100 से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो 1000x की वैल्यू मैं बोल सकता हूं 423.23 23 23 एंड सो ऑन। तो मुझे ये पता है कि अगर ये मेरा इक्वेशन 1 है और अगर ये मेरा इक्वेशन 2 है तो जैसे ही मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा तो यहां से मेरे पास 990x की वैल्यू आ जाएगी 419 के बराबर और x की वैल्यू आ जाएगी 419 अपॉन 990। ये वाली चीज तो तुमने पढ़ी हुई है, ये वाली चीज तुमने पढ़ी हुई है, तुमको पता भी है कि रैशनल नंबर में कैसे निकालते हैं। लेकिन अगर इस चीज को मैं आपको geometricprogression से करके दिखाऊं तो उसमें सवाल में बेटा आपको फील जरूर आ जाएगी इस पूरे के पूरे टॉपिक की। तो चलो इसको बेटा अगर हम geometricprogression से करके देखेंगे, इसको बेटा अगर हम geometricprogression से करके देखेंगे तो देखो हमारे पास जो नंबर लिखा हुआ है वो क्या लिखा हुआ है, 0.423 बार। इसको मैं कैसे लिख सकता हूं आप मुझे ये देखना, क्या इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं 0.4 plus 0.023 plus 0.00023 plus 0.0000023 and so on। सोच के देखो 0.4 में जब ये 0.23 ऐड हुआ 0.023 तो क्या आ जाएगा 0.423, और फिर जब उसमें ये ऐड हुआ तो 0.42323, फिर इसमें ये ऐड हुआ तो 0.4232323, और इस तरीके से ये सीरीज चल रही है। इसका अगला टर्म बताओ क्या आएगा, 0. अब यहाँ पे देखो कितने जीरोस आएंगे, 1 2 3 4 5 6 7 जीरोस आएंगे। यहाँ पे अपने पास आएंगे 7 जीरोस। ये 7 जीरोस के बाद अब 23 लिखाएगा। ये पैटर्न समझो, ये पैटर्न समझो। इसको आप बताओ कैसे लिख सकते हो, 0.4 को तो आप लिख लिए 4/10, ठीक है। उसके बाद ये वाली जो चीज है, ये वाली चीज को बताओ आप क्या लिख सकते हैं, क्या इसको मैं 23/10 क्यूब लिख सकता हूं, क्या 23/10 क्यूब। उसके बाद वाले को मुझे बताओ क्या मैं 23/10 raise to the power 5 लिख सकता हूं। उसके बाद वाले को मैं क्या लिख सकता हूं, 23/10 रेज टू the power 7 लिख सकता हूं। उसके बाद वाले को मैं 23/10 रेज टू the power 9 लिख सकता हूं, and so on and so on। तो यहां से मेरे पास बताओ कितना आ गया, ये 4/10 तो अलग चल ही रहा है, ये पूरे में से 23 अगर मैं बाहर निकाल लूं और अंदर बोल दूं 1/10 cube plus 1/10 raise to the power 5 plus 1/10 raise to the power 7 plus 1/10 raise to the power 9, और ऐसा करते करते कहां तक, इनफाइनाइट तक, ऐसा करते करते कहां तक, इनफाइनाइट तक। सोच के देखो, ये तो नेवर एंडिंग है ना, अगर बार लगा मतलब नेवर एंडिंग है। तो यहां से बताओ हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं 4/10 प्लस 23 टाइम्स 23 टाइम्स ये जो चीज लिखी हुई है, तो बताओ इसका सम क्या होता है, इनफाइनाइट। ये पूरा का पूरा एक जीपी में देखो बेटा 1/10 स्क्वायर मल्टीप्लाई होता जा रहा है, सब में 1/10 स्क्वायर मल्टीप्लाई होता जा रहा है। अगर ये जीपी में है तो इसका सम होता है a by 1 minus r। मैंने आपको बताया है sum of infinite terms of a GP, जहां पर अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू, कॉमन रेशियो क्या है यहाँ पे 1/100 है, कॉमन रेशियो 1/100 है, तो अगर कॉमन रेशियो की वैल्यू 1 से छोटी होती है तो वैसे सिचुएशन में जो इनफाइनाइट टर्म्स का सम होता है वो होता है a by 1 minus r। तो यहाँ पे अपने पास आ जाएगा a which is 1/10 cube upon 1 minus r, r की वैल्यू आ जाएगी 1/100, r की वैल्यू आ जाएगी अपने पास 1/100। तो यहां से बेटा जैसे हम इसको सॉल्व करेंगे 4/10 plus 23 times, अच्छा 1/10 क्यूब को हम लिख लेते हैं 1/1000 अपॉन 1 माइनस 1/100 को क्या मैं 99/100 ऐसा लिख सकता हूं क्या? 99/100 लिख सकते हैं। ये वाला 100 और ये 1000 के दो जीरोस कैंसिल आउट हो गए, तो ये मेरे पास बच जाएगा 1/990। इसको मैं थोड़ा सा डायरेक्टली लिख दे रहा हूं सॉल्व करके, ये मेरे पास बच जाएगा 1/990। अब एक बार अगर मेरे पास ये चीज बची तो बताओ इसके क्या अपने पास आ जाएगा 4/10 प्लस 23/990। अब यहाँ पे 10 है, यहाँ पे 990, तो अगर मैं इसको 99 से मल्टीप्लाई भी कर दूं और अगर मैं इसको 99 से डिवाइड भी कर दूं तो क्या मेरे पास दोनों का एलसीएम सेम आ जाएगा, है ना, दोनों के डिनोमिनेटर में सेम आ जाएगा। तो बताओ 99 इंटू 4 कितना होता है, 99 into 4, 4 into 9 36, 6 carry 3 और यहाँ पे आ गया 39। तो ये बेटा अपने पास आ गया 396 plus 23 upon 990, which gives me 396 और 3, 399, 399 और 20 आ जाएगा 419 अपॉन 990। ये वाली चीज और ये वाली चीज दोनों की दोनों सेम है, दोनों की दोनों सेम है, जबकि इसे मैंने बनाया है geometricprogression के कंसेप्ट से और इसे मैंने बनाया था जो हमने क्लास 9th या 10th में बनाया था, ठीक है। तो इससे बेटा आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हम एक सवाल को अलग अलग तरीकों से अप्रोच कर सकते हैं और ये सबसे होना जाना कुछ नहीं। आप ये मत सोचो कि आपको ये चीज समझ में आएगी तो आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा या आपको पेपर में 4 सवाल एक्स्ट्रा बन जाएंगे, ऐसा नहीं। लेकिन ये चैप्टर की फील के लिए बहुत जरूरी है कि किस तरीके से आप अलग अलग सवालों को अप्रोच कर सकते हैं, क्या क्या चीजें इंटर रिलेटेड है Mathematics में। I hope आपको ये वाला बच्चों पॉइंट बहुत समझ में आया होगा। ठीक है बच्चों, आज का इंट्रोडक्टरी लेक्चर था geometricprogression का, तो आज का लेक्चर हम छोटा रखेंगे और यहाँ तक ही रखेंगे। I believe आप सबको geometricprogression का जो कंसेप्ट होता है वो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और जितना डिटेल में बेटा मैंने आपको अरिथमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ाया था उससे ज्यादा मैं आपको डिटेल में geometricprogression पढ़ाऊंगा, जिसमें हम खूब सारे सवाल करने वाले हैं। जैसे हमने jeeadvanced के सवाल अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में किए थे, वैसे ही हम jeeadvanced के सवाल geometricprogression में भी करेंगे। विद this बच्चों आज का जो लेक्चर है वो हम एंड करते हैं एंड अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो जरूर वीडियो को लाइक करें। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे कि वो जो geometricprogression वाला कंसेप्ट मैंने अभी अभी आपको बताया था वो पसंद आया या नहीं आया। Do share the link of this video with maximum of your friends so that कि वो भी उससे बेनिफिट ले पाए। टिल then बच्चों, thank you very much for watching this video.